लगातार हो रही बारिश के बीच अब जहां लोगों की मुसीबत बढ़ने लगी है, वहीं नदियों का जलस्तर भी धीरे धीरे बढ़ रहा है। आज़मगढ़ के उत्तरी छोर पर बहने वाली घाघरा नदी के तटबंध के मरम्मत का कार्य का निरीक्षण करने डीएम पहुंचे, लेकिन वहां पर ग्रामीण भारी संख्या में पहुंचकर डीएम से यहां चल रहे कार्यों की उन्होंने शिकायत की। इस दौरान ग्रामीणों की बाढ़ खंड अधिकारियों से नोकझोंक भी हुई। भले ही घाघरा खतरे के निशान से नीचे बह रही है, लेकिन यहां पर बांध के मरम्मत का कार्य पूरा न होने के चलते लोग परेशान दिख रहे हैं। वहीं बांध के मरम्मत के कार्य में लापरवाही व खानापूर्ति का भी ग्रामीणों का आरोप है। पिछले वर्ष जोकहरा तटबंध टेकनपुर गांव के पास टूट गया था, जिससे 2.5 दर्जन गांव पूरी तरीके से प्रभावित हुए थे। सहनूपुर तटबंध पर भी रिसाव हुआ था। गांव के प्रधान का आरोप है कि पिछले वर्ष ग्रामीणों ने लगातार 22 दिनों तक मेहनत कर बंधे का रिसाव रोका था, तब जाकर किसी प्रकार से मुसीबत टली थी। लेकिन इस बार जब काम हो रहा है तो इतनी देर कर दी गई है कि फिर बाढ़ का समय आ गया है। उन्होंने आरोप लगाया कि वहीं काम भी बहुत घटिया स्तर का हो रहा है। जो पहले से जमी हुई मिट्टी थी उसको जेसीबी व पोकलेन मशीन से निकालकर ऊपर रखा गया है और बांध की ऊंचाई भी कम कर दी गई है। इसके अलावा प्रत्येक वर्ष बाढ़ के चलते अन्य गांव हमेशा से प्रभावित होते रहे हैं। मुख्यमंत्री ने पिछले वर्ष की घटना को लेकर मरम्मत का कार्य पहले से ही कर लेने को कहा था। इसी को लेकर आज़मगढ़ डीएम अधिकारियों के लाव लश्कर के साथ निरीक्षण करने पहुंचे थे। उन्होंने बताया कि पिछले वर्ष करीब 25 से 30 नए गांव बाढ़ से प्रभावित हो गए थे, इसलिए इस बार जोकहरा टेकनपुर तटबंध को ठीक कराया जा रहा है। इसके अलावा तटबंध पर 3 स्पर स्वीकृत किए गए हैं, उस पर भी कार्य प्रगति पर है। वहीं मुख्य बांध पर भी जो रेन कट है उसकी भी मरम्मत का काम कराया जा रहा है।
पिछले वर्ष हमारे यहाँ जो बाढ़ आई थी, पूरे ज़िले को पता है और पूरे शासन को पता है। उस बाढ़ में हमारा जो सहनूपुर से कल्याणपुर तक बंधा है वो भी 20-22 जगह टूटा था, जिसमें 250 से 350 ग्रामीण मिल करके लगातार 22 दिनों तक बंधे पर दिनों रात मेहनत करके वो बंधे को बचाए थे। और हम लोग कई बार वो बंधे का जब शासन से मंजूरी हुई, टेंडर पास हुआ, काम हो रहा था, वो काम इतना घटिया किस्म का था कि हम लोग कई बार रोके, लेकिन SDO, JE और अन्य अधिकारी मिलकर के मौके पर आकर के निरीक्षण करवाएंगे, जांच करवाएंगे, इसको सही से बनवाएंगे कहते हुए अब ये समय पूरा बीत चुका है। अब ये बरसात का समय आ गया, दोबारा बाढ़ आने वाली है। बंधे को पहले से भी और ज़्यादा जर्जर कर दिया गया है। बंधे की जो तली थी, जो मिट्टी जमी हुई थी, उसको खुरच करके जेसीबी और पोकलैन मशीन से ऊपर बंधे पर डाल दिया गया है और ट्रैक्टर से जुताई करके उसका टॉप 5 मीटर कर दिया गया है, कहीं 3 मीटर भी है। और कंपैक्शन बिल्कुल नहीं किया गया है। जो ऊंचाई 1.5 फुट, 2.5 फुट, 3 फुट जहाँ जहाँ देनी थी वहाँ ऊंचाई नहीं दी गई, बल्कि 2 फुट बंधे को और डाउन कर दिया गया है। गुरु प्रसाद ने कहा कि किसी अन्य विभाग के जेई के द्वारा हम लोग यहाँ जाँच करवाएंगे। न आप टेक्निकल चीज़ों को जानते हैं, न हम टेक्निकल चीज़ों को जानते हैं, लेकिन जो ग्रामीण उससे त्रस्त हैं, जिनके परिवार हमेशा मौत और ज़िंदगी और मौत से जूझते हैं बाढ़ों में, उनको तो पता है हमारा बंधा कैसा था और उसकी तली कितनी थी और उसकी ऊंचाई कितनी थी, उसकी चौड़ाई कितनी थी। उस पर खड़ंजा लगा हुआ था जिसको विभाग ने पूरी तरह हटवा दिया है। और आज विभाग इतना बड़ा वहाँ दोष करने जा रहा है, जिसकी वजह से कई सौ परिवार या तो मरेंगे या डूबेंगे या पूरा भारी नुकसान उनका होना निश्चित हो गया है। कार्रवाई नहीं होगी तो अभी हम लोग निकले थे 4-5 गाँव में और सभी 4-5 गांव जो डूबते तो इससे बीसों गांव हैं, लेकिन 4-5 गांव जो नज़दीक के हैं वो सभी लोग तैयार हैं। हम लोग मिल करके सभी लोग इकट्ठा कमेटी बना करके और इस पर ये प्रशासन सत्य बात मान ले कि धरना तो होगा ही, जब तक कि इसका पूर्ण रूप से इसका काम नहीं होगा तो हम लोग धरने से उठेंगे भी नहीं।
देखिए, पिछली बार बाढ़ क्षेत्र जो है सकड़ी में पड़ता है, बंदे में पिछली बार हमारा जोकरा टेकनपुर जो तटबंध है वो टूटने से काफ़ी गांव प्रभावित हुए थे। तो उसके लिए माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा यहाँ पे बंदे की मरम्मत के लिए एक परियोजना स्वीकृत की गई थी दोनों बंदों के लिए, और साथ में घाघरा के भी तटबंध बचाने के लिए 3 स्पर स्वीकृत हुए हैं। तो जोकरा और टेकनपुर बांध का काम लगभग पूरा हो गया है और उसी को देखने हम आए थे। तो वही देखने आए थे। उसमें छोटे मोटे, क्योंकि नया बांध बना है, उसको लगातार उस पर वॉच रखने के लिए एक्सियन फ्लड को निर्देशित भी कर दिया गया है कि उसे वॉच रखें और जो भी क्योंकि नई मिट्टी है उसको लगातार उसको स्टेबलाइजेशन का काम करते रहें। और बाकी यहाँ पे 10 बाढ़ चौकियाँ हैं, उनको 15 तारीख से ही सक्रिय कर दिया गया है। कंट्रोल रूम तहसील में और ज़िले में खोल दिया गया है और सभी संबंधित जो विभाग हैं उनके लोगों का यहाँ पे तैनाती कर दी गई है।
अच्छा, बाढ़ की मतलब जो संभावित खतरे हैं उसको देखते हुए तैयारी कंप्लीट कर ली गई है।
हाँ, पूरी तैयारी की जा चुकी है। जो मेन हमारा जो बंदा है घाघरा का तटबंध है, इस पे भी रेन कट्स और उसका काम चल रहा है, लगभग सब पूरा हो चुका है, थोड़ा बहुत बचा है। जो जोकरा टेकनपुर बांध है, खासतौर जो पिछली बार टूटा था और अतिरिक्त 25-30 गांव उससे प्रभावित हुए थे जो नॉर्मली नहीं होते हैं, उसको भी इस बार उस पर काम कर लिया गया। थोड़ा बहुत जो काम बचा है उसको जल्दी पूरा कर लिया जाए।
CIB India news की सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।